सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें ताकि आपको हर वीडियो का अपडेट मिल सके अलाइज टीवी सच सच्छ सच्यार नमस्कार दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे कैसे हमारे प्रिये मोदी जी की तरह उचिस्तर का भाशन दिया जाता है शुरुआत में अपने अन्यदाता श्री श्री अंबानी जी को मन ही मन में परणाम करेंगे हिर्मंच पर उपस्थित आपके कालिया और सामा का शुक्रिया अदा करना जरूरी है क्योंकि उनके बिना देश को इतनी बकूमी से लूटना आपके लिए संभव नहीं था भाशन के सफलता के लिए आपको ये मानना जरूरी है कि जनता बेवकूप है और आपके जूट को पकड़ नहीं पाएगी अगर आप मुख्य मंत्री स्तर के नेता हो तो आपके भाशन में लगभग 100 से 200 जूट बोलना जरूरी है केंद्रिय मंत्री या प्रदान मंत्री स्तर के नेताओं के लिए जूट बोलने की कोई पाबंदी नहीं है भाशन के दोरान इस बात का विशेश ध्यान रखें कि आपकी आवाज तेजी से बढ़ती रहे ठीक जैसे तेल के दाम इस समय बढ़ रहे है भाशन के दोरान दो-तीन बार महातमा गांदी का उले करना अनिवार्य है भले ही आपके कर्म गांदी जी के विचारों की हत्या करते हूँ भाशन के दोरान अगर आपका कोई नेता सोता हुआ पाया जाए तो समझीए आपका भाशन सही दिशा में जा रहा है बीच बीच में पिछले साड़े चार साल के काम को लेकर जूटे आक्रें फैकते रहें और मौका मिलते ही जनता के सामने तरह तरह के जुमले उचालते रहें ताकि तालियों की गलगलाहट के साथ नारे बाजी होती रहे बीच बीच में अपने हाथों को इस तरह चमकाते रहें जैसे मौहले की औरतें जगणा करते समय अपने हाथों को चमकाती हैं साथ ही ध्यान रहे इस दोरान पांट साल में बिरोजगारी सबसे ज़्यादा है जैसे आकड़े गलती से भी ना निकल जाए क्योंकि इससे आपकी पोल खुलने का डर रहेगा एक लाग तीस हजार का घुटाला करके अपने भारत माता की आपने पराजय की जो कहानी लिखी है उसको नजरंदास करते हुए आकरी में नाट किये धंसे दोनों हाथों को उपर उठा कर गलाफाड आवाज में भारत माता की जै बोलिये अगर आप इन विंदूं पर खड़े उतर जाते हैं तो मोधी जी के आशिरवात से आप भी भाजपाई चरित्रे के नेता बन सकते हैं और क्या पता आगे चलकर आप भी भाजपा के प्रधान मंत्री पत के दावेदार बन सकते हैं